Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। आज c लैंग्वेज को यूज़ करते हुए हम लोग एक और अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का जो मेरा पैटर्न है आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई देगा, जिसमें मुझे क्या करना है, इस बार स्मॉल में कुछ कैरेक्टर्स को प्रिंट करना है, जैसे small E, small D, small C, small B और स्मॉल ए। इस टाइप से आप देखेंगे कि ये फाइव कैरेक्टर जो है वो मैंने केवल एक रो के लिए प्रिंट किए हैं। इसी टाइप से रो नंबर टू में फिर से हम इन फाइव कैरेक्टर्स को प्रिंट करने वाले हैं। ऐसे ही आप नेक्स्ट रो यानी कि रो नंबर थ्री के लिए भी फाइव करेक्ट ये जो फाइव कैरेक्टर्स हैं उनको प्रिंट करने वाले हैं। अगेन आप रो नंबर फोर के लिए भी फाइव कैरेक्टर्स को प्रिंट करेंगे और इस टाइप से जो लास्ट आपके पास रो है फिफ्थ रो, वहां पर भी आप ये फाइव कैरेक्टर्स को प्रिंट करने वाले हैं। तो देखिए इस टाइप के पैटर्न को बनाने के लिए आखिर इसका लॉजिक क्या होगा, किस टाइप से इसकी कोडिंग होगी, ये सारी बातें हम लोग आज इस वीडियो में करने वाले हैं। तो देखते हैं आखिर इसका लॉजिक क्या है। देखिए इसका जो लॉजिक है वो बड़ा सिंपल है। मुझे क्या करना है, इसके अंदर दो तीन चीजें मुझे यहाँ देखनी है। एक तो मुझे यहाँ पे देखना है रो और कॉलम। देखिए यहाँ अगर मैं बात करता हूँ रो को लेकर के, तो रो मैं अज्यूम कर सकता हूँ ये वन है, ये रो नंबर टू है, इसी टाइप से ये रो नंबर थ्री है, यहाँ रो नंबर फोर है और यहाँ पर रो नंबर फाइव है। टोटल मेरे पास यहाँ पर फाइव रोज है। आप समझते हैं रो क्या होती है, लाइक आप हॉरिजॉन्टल एरिया देख सकते हैं, लाइक जैसे मैं ये कह सकता हूँ कि ये सपोज रो नंबर थ्री है तो ये वाली पूरी की पूरी रो आपकी रो नंबर थ्री काउंट होती है। ठीक है, अब इस रो नंबर थ्री में या रो नंबर टू या वन के अंदर मुझे कुछ कॉलम्स देखने हैं। ये कॉलम वन है, टू है, थ्री है, फोर है और फाइव, फाइव कॉलम्स है। तो आप देख सकते हैं कि आपको रो के अंदर के कॉलम्स भी आपको समझ में आ गए, लाइक यहाँ पर टोटल फाइव रोज और फाइव कॉलम्स। अब इसमें इशू क्या होगा, इसमें इशू ये हो रहा है कि हमारे जो कैरेक्टर्स हैं जो प्रिंट हो रहे हैं वो कैसे हो रहे हैं, डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में, like E D C B A है ना, उल्टा हो रहा है। लेकिन हम जो यहाँ पर कॉलम को सेट कर रहे हैं वो इंक्रीजिंग ऑर्डर है, जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव। तो अगर मैं इसको इस तरीके से कर दूं कि मैं वन टू थ्री फोर फाइव नहीं करके इसको अगर ऐसे कर देता हूँ फाइव फोर थ्री टू वन, तो ये मेरे लिए बेस्ट होगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, अपने कॉलम्स की जो वैल्यूज है वो वन टू थ्री फोर फाइव की जगह क्या कर दिया है फाइव फोर थ्री टू वन। ठीक है, इस टाइप से मैंने इसको सेट किया। तो मुझे क्या करना होगा, ये मैं क्यों कर रहा हूँ ये एक बार और समझा देता हूँ, क्योंकि मेरे जो कैरेक्टर्स हैं वो कैसे हो रहे हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर में यहाँ पर प्रिंट हो रहे हैं। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, यहाँ पर प्रिंट करवाना। प्रिंट क्या हो रहा है वो एक बार हम लोग देखो। मेरे पास क्या है, कोई कॉलम की वैल्यू होगी, लाइक कॉलम मेरा कहाँ से शुरू होता है, फाइव से वन टाइम्स तक। तो मैं चाहता हूँ कि जब वो फाइव पे आएगा, ठीक है, जब वो फाइव पे आएगा तो मुझे क्या करना है, सबसे बड़ा नंबर आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, फाइव। तो मुझे क्या करना है, यहाँ जाके लिखना है परसेंटेज सी। परसेंटेज सी में जाकर के मैं क्या लिख दूंगा, जो भी आपकी सी की वैल्यू है, क्या है अभी फाइव, फाइव प्लस उसके बाद मैं लिख दूंगा यहाँ पर नाइन्टी सिक्स। नाइन्टी सिक्स क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि जो आपके पास में नाइन्टी सेवन होता है, ठीक है, नाइन्टी सेवन जो नंबर है वो किसके लिए होता है, स्मॉल ए के लिए, यानी स्मॉल ए का आस्की क्या होता है नाइन्टी सेवन। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास जो है वो ए के लिए क्या हो गया है नाइन्टी सेवन, ऐसे बी के लिए आपके पास यानी कि ये नाइन्टी सेवन है, ये नाइन्टी एट है, ये नाइन्टी नाइन है, ये हंड्रेड है और ये हंड्रेड वन।
अगर मैं इस तरीके से लिखता हूँ तो देखिए अभी क्या हो रहा है, सी प्लस नाइन्टी सिक्स मतलब फाइव प्लस नाइन्टी सिक्स क्या हो जाएगा, हंड्रेड वन। हंड्रेड वन पे क्या प्रिंट कर देगा, ई को। जब आपकी सी की वैल्यू फोर हो जाएगी तो फोर प्लस नाइन्टी सिक्स हंड्रेड क्या प्रिंट कर देगा, स्मॉल डी। ऐसे ही जब आपके पास थ्री, थ्री प्लस नाइन्टी सिक्स पे क्या प्रिंट करेगा ये, स्मॉल सी। ऐसे ही यहाँ पर जो टू प्लस नाइन्टी सिक्स मतलब नाइन्टी एट तो क्या प्रिंट कर देगा, बी। और यहाँ अगर मैं इसको वन प्लस नाइन्टी सिक्स करूंगा तो नाइन्टी सेवन पे क्या प्रिंट कर देगा, स्मॉल ए। तो इस टाइप से मेरा जो पर्पज है वो सॉल्व हो जाएगा। बस मुझे क्या करना है, अपने कॉलम की जो वैल्यू उसको फाइव से वन टाइम्स तक लेके जाना। तो मैं क्या करता हूँ, लॉजिक आपको समझ में आ जाएगा, एक बार मैं फिर से और बता देता हूँ। मुझे यहाँ पे क्या करना है, अपनी रो की वैल्यू को सेट करना है। रो कहाँ से शुरू होगा, वन टू फाइव, ठीक है। हर बार जब आप रो के अंदर आएंगे तो आपके कुछ कॉलम्स जो है उसको सेट करना है। कॉलम को मैं यहाँ पर इस तरीके से सेट कर दूंगा। सी की वैल्यू जो है वो कहाँ से शुरू होगी, इस बार आपकी फाइव से, कहाँ तक जाओगे आप, वन। और यहाँ जो आप कॉलम्स देखने वाले हैं, इस कॉलम्स में आखिर आप प्रिंट क्या करेंगे, तो क्या प्रिंट करेंगे आप, मैं जाके लिख देता हूँ प्रिंट एफ के अंदर परसेंटेज सी, और परसेंटेज सी में क्या लिख दूंगा मैं, सी प्लस यहाँ पर 96, ठीक है। बस इतना सा आपको काम करना है। तो लॉजिक जो है वो आपके सामने कंप्लीट मैंने यहाँ पर क्रिएट कर दिया है, बस आपको इसको अप्लाई करना है अपने कोड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लोग देखते हैं आखिर इसका कोड क्या होगा। इसका जो कोड है वो कुछ इस टाइप से होने वाला है। मुझे यहाँ पे जाके क्या लिखना है, मैं जाके लिख दूंगा हैश इंक्लूड, ठीक है, S T D I O dot H, header file को मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। उसके बाद क्या लिखूंगा, इंट मेन। यहाँ पर मेरा मेन फंक्शन शुरू हो चुका है। इस मेन फंक्शन के अंदर मुझे कुछ काम करना है, तो क्या काम करूंगा, मुझे दो वेरिएबल चाहिए, आर और सी, रो और कॉलम को हैंडल करने के लिए, रो और कॉलम को हैंडल करने के लिए दो वेरिएबल्स बना रहा हूँ। क्या नाम रख रहा हूँ, आर और सी। आर किसको हैंडल करेगा, रो को, सी किसको हैंडल करेगा, कॉलम, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूंगा, एक फॉर लूप ले लेता हूँ। फॉर लूप क्या होता है आप जानते हैं, हमने कई पिछले वीडियोस में फॉर लूप भी यूज किया है, कई बार हमने यहाँ पर वाइल को भी लिया। तो मैं यहाँ फॉर लूप को यूज करता हूँ। आर की वैल्यू सेट करूंगा। आर कहाँ से शुरू हो रहा है, वन से, ठीक है। कहाँ तक चल रहे हो आप, तो आर कहाँ तक चलेगा, फाइव टाइम्स तक। तो मैं लिख दूंगा are is less than और इक्वल्स टू फाइव है, तब तक चलिए, और आर क्या हो जाएगा आपका इंक्रीज, यानी कि प्लस प्लस। इस बीच में आपको कुछ काम करना है, क्या करना है, कॉलम को सेट करना है। तो मैं क्या कर दूंगा, फॉर सी, सी कहाँ से शुरू होगा, इस बार फाइव से शुरू होगा। फिर क्या लिखेंगे, सी कब तक चलेगा, जब तक कि वो एक से बड़ा है तब तक सी आपका माइनस माइनस, ठीक है। यहाँ पर इसके अंदर आपको जाके प्रिंट एफ लिखना है, परसेंटेज सी लिखना है, और यहाँ क्या लिखना है, सी प्लस नाइन्टी सिक्स। तो इस तरीके से आपका जो पैटर्न है वो कंप्लीट हो जाएगा। और आप देखेंगे क्योंकि यहाँ पर जो है करली ब्रैकेट्स जो है वो आपका ऑप्शनल है, ठीक है। करली ब्रैकेट्स यहाँ आपका एक ऑप्शनल होने वाला है, क्योंकि सिंगल लाइन स्टेटमेंट जो होता है उसके लिए करली ब्रैकेट्स लगाएं चाहे नहीं लगाएं। तो मैंने पहले हटा दिया था, वापस लगा के आपको दिखा दिया कि भाई ये वाली जो लाइन है वो इस फॉर लूप के साथ चलेगी।
और फिर आप जब नेक्स्ट यानी कि इस लूप से बाहर निकलेंगे, like E D C B A को प्रिंट कर देगा, तो आपको क्या चाहिए, न्यू लाइन चाहिए। तो जब आप इस लूप से बाहर आते हैं आपको क्या लिखना है, प्रिंट एफ के अंदर जाके लिखना है स्लैश एन। इस टाइप से आप यहाँ पर स्लैश एन लिख देंगे, उससे क्या होगा, आपको न्यू लाइन मिल जाएगी। तो इस तरीके से जो लॉजिक है आपके सामने आप देख सकते हैं और इसका जो कोड है ना, इसकी कोडिंग जो है वो भी आपको सामने डिस्प्ले हो रही है। मुझे क्या करना है, केवल एफ इलेवन की को प्रेस करना है ताकि मैं इसका आउटपुट देख सकता हूँ। आउटपुट मुझे इसका वैसे ही मिला है जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बात करी थी। तो इस टाइप से हमने जो है आज एक और अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस किया है। आगे के वीडियो में भी हम लोग अलग-अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।